Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि हम अरबी की सब्जी को कैसे क्रंची, टेस्टी और कुरकुरा बनाएं। तो आइए देखते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने गोल और छोटे आकार की अरबी को ले लिया था और उसके जो छिलके हैं उसको पील करके फिर अच्छी तरह से इसको धो लिया था अरबी को। धोने के बाद उसका जो पानी है उसको सुखाने के बाद इसे मैंने इस तरह से बारीक स्लाइसिस में काट लिया है। तो स्लाइसिस आप देख सकते हैं, इसी तरह के बारीक स्लाइसिस में इसे कट करना है। और अब मैं इसके तड़के की तैयारी करती हूँ। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई रख ली है, उसमें तेल डाल दिया है और अब मैं फेनुग्रीक सीड्स हाफ टी स्पून, आधा चम्मच टीस्पून इसमें मैंने मेथी दाना ऐड कर दिया है और अब हींग चुटकी भर और ये टर्मरिक हल्दी powder one teaspoon, red chilli powder half teaspoon और ये कोरिएंडर पाउडर वन टीस्पून। अब मैं इस सारे मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए अब इसमें मैं कटी हुई अरबी डाल दूंगी। तो अब मैंने इसमें कटी हुई अरबी को डाल दिया है। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। अब इसमें मैं अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें नमक ऐड करने वाली हूँ। तो नमक यहाँ पर मैं वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ, बाकी आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट ले सकते हैं। और अब फिर से इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए अब इसे मैं ढक्कन लगा करके थोड़ी देर के लिए कुक होने दूंगी और थोड़ी देर बाद फिर हटा करके देखूंगी तो इस तरह से ये हल्की सी कुक हो चुकी होगी। और अब मैं इसे अच्छी तरह से हिला, मिक्स कर लूँगी, हिला दूंगी ताकि एक तरफ से जो कुक हो चुकी है तो वो हर तरफ से कुक होए। तो इस तरह से इसे हिलाना है और इसे अच्छी तरह से फैला देना है, कढ़ाई में चिपका करके बिल्कुल नहीं रखना है। और फिर ढक्कन लगा करके फिर थोड़ी देर बाद फिर से हम चेक कर लेंगे। तो फिर से अब इसे मैंने इस तरह से हिलाना है और हिलाते टाइम इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है ये कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी अरबी, अरबी जो है वो कुरकुरी क्रंची बने तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है कि इसे आप इस तरह से फैला दें, कढ़ाई में बिल्कुल चिपका कर ना रखें। जब भी आप इसे हिलाएं तो इस तरह से फैलाते हुए हिला, हिलाने के बाद इसे फैला दें। और अब आप इसे हमें ढक्कन लगाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी देर दो तीन मिनट हमें इसे बिना ढक्कन के कुक करना है। और इसको कुक करने में एटलीस्ट आपका पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं। मीडियम आंच पर कुक करना है, एकदम तेज़ फ्लेम पर नहीं कुक करना है। तो बस हमारी ये अरबी की tasty delicious super crunchy recipe तैयार हो गई है। तो बहुत ही आसानी से बन जाती है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है।
तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो मेरी इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि कोई भी वीडियो है उसे आप मिस ना कर सकें। तो फ्रेंड्स मुझे कोई कमेंट या सजेशंस देना चाहते हो तो मेरे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दें। Thanks for watching my video.